नेपाल कोर्ट ने Charles Sobhraj को रिहाई की परमिशन दे दी है। सालों बाद Charles Sobhraj बाहर आएगा जेल से। ये सबसे स्मार्ट चोर था और दुनिया में कई लोगों को बेवकूफ़ बना चुका है। बिकनी किलर के नाम से मशहूर है। Charles Sobhraj किसी पॉपुलर सेलिब्रिटी से कम नहीं, जिस हिसाब से उनके ऊपर किताबें लिखी गई है, जिस हिसाब से डॉक्यूमेंट्रीज बनाई गई है, उससे ये साफ पता चलता है। चार्ल्स की लाइफ पर बॉलीवुड इंडस्ट्री में भी एक film बनी और तब बॉलीवुड के वो एक्टर जिन्होंने चार्ल्स का किरदार निभाया था वो नेपाल जेल गए थे Charles Sobhraj से मिलने के लिए। मैं बात कर रही हूँ Randeep Hooda की, जिन्होंने film मैं और चार्ल्स में काम किया था। 2015 में ये film आई थी। इस film के लिए Randeep Hooda ने चार्ल्स का गेटअप लिया था और चार्ल्स के हाव भाव और उनकी लाइफ को समझने के लिए उन्होंने चार्ल्स से मीटिंग भी की थी। Randeep Hooda ने एक इंटरव्यू के दौरान बताया कि जो मीटिंग का प्रोसेस था वो काफ़ी प्रॉब्लम वाला था, क्योंकि बहुत सारी परमिशंस लेनी पड़ी थी Charles Sobhraj से मिलने के लिए। फाइनली परमिशंस लेने के बाद उनका मीटिंग वाला दिन आया। Randeep Hooda ने कहा कि हिम्मत की मैंने कि मैं Charles Sobhraj का गेटअप लेके ही उनके सामने गया। Charles Sobhraj मुझे देखकर समझ गए थे कि मैं ही एक्टर हूँ जो उनका रोल निभाने वाला हूँ। Charles Sobhraj से जो कुछ बातचीत हुई उसके बारे में रणदीप ने बताया। कुछ देर तो चार्ल्स चुप रहे और उसके बाद चार्ल्स ने Randeep Hooda को film के लिए बेस्ट विशेस दी। चार्ल्स ने रणदीप से एक सवाल भी पूछा कि film के लिए मेरे कैरेक्टर के लिए तैयारी कैसे की। इस पर जवाब देते हुए Randeep Hooda ने कहा कि आपके बारे में बहुत पढ़ा और पुरानी पिक्चर्स देखी और उसके हिसाब से ही मैंने अपने आप पर काम किया। ये तो वो film थी जो चार्ल्स की लाइफ पर बनी थी, वरना ऐसी कितनी ही फिल्में हैं जिसमें डायरेक्टली चार्ल्स का कनेक्शन नहीं लिया हो, लेकिन विलेंस और चोरी के तरीकों में Charles Sobhraj की स्टाइल को ही यूज़ किया गया है। चार्ल्स किसी को भी बेवकूफ़ बना देता था। इंग्लिश, फ्रेंच, हिंदी कई तरह की लैंग्वेजेस बोलने वाला ये स्मार्ट चोर था।